सात्यों हम देश के नागरिकों के लिए सारी दुनिया में चर्चा है इस आफ डूइंग बिजनेश ग्लोबल कॉंपुटिशन का वो एक दायरा बन गया है और उसका महत्वा है उस दिशाम हम काम भी कर रहे हैं लेकिन हमारा ध्यान हमने केंद्रित किया है इस आफ लिविंग और देश के लिए modern infrastructure के unique combination पर काम कर रहे हैं भारत में एक ऐसे system का निर्मार कर रहे हैं जो ना सर्फ transparent हो लेकिन sensitive भी हो रेल्वे लाइनों को ब्रॉड गेज में बदलने की रप्तार अब डबल हो चुकी है रेल लाइनों का बिजली करण तीन गुना रप्तार से आगे बढ़ रहा है गावों में सडके और नेस्टल हाइवेज मेरी सरकार दो गुनी रप्तार से बना रही है पहले जिस स्पीड से पावर transmission लाइन बिशाई जा रही थी आज यही काम उससे दो गुनी रप्तार से हो रहा है पहले सिर्फ बताओं बताओं चोग नहीं जाएंगे ना धका लगेगा आपको पहले की सरकार में चार साल में चार साल में 59 गाम पंचायतों के मुकाबले हमने चार साल में 59 गाम पंचायत के मुकाबले हमने चार साल में एक लाग दस जार से जादा गाम पंचायतों में आप्टिकल फाइबर को डाल दिया है पहले सिर्फ 28 सरकारी योजनाओं के मुकाबले अब चार सो से जादा योजनाओं को और उसके पैसे लोगों को सीधे उनके बैंक खाते में जमा हो रहे हैं कोई बिचोलिया नहीं डाइरेक्ट यहां तक की जो LED बल्ब हम सरकार में आये उससे पहले साड़े तिन सो चार सो रुपय में बिखता था वो आज सिर्फ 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 चालीस पचास रुपय में बिखता है पहले जहां पांच बार बोलों को दियात रहेगा किद्री किद्री वहीं आज इसकी संख्या एक सो बीस हो गई है बारत में बन रहे हैं मोबाइल ने इंपोर्ट करने का खर्च भी घटा कर आधा कर दिया है भारत में आज बड़ी संख्या में नए इंजिनेरिंग कॉलेज खुल रहे हैं मैनेजमेंट कॉलेज मेडिकल कॉलेज खुल रहे हैं सिर्फ पिछले धाई साल में भारत में नव हजार से जादा स्टार्ट अप रजिस्टर किये गए हैं दुनिया का दूसरे दूसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इकोसिस्टिम भारत में बड़ा है और मेरे प्यारे भारत को प्रेम करने वाले इंडियो नेशिया में हिंडिया को जीने वाले मेरे भाहियो बहनों यह हो रहा है कानुन वही है बाबु लोग भी वही है अपसर भी वही दफ्तर भी यही नियम भी वही सब कुछ वही लोग है सरक बदली है सरकार और देश बदल रहा है अगर दिशा सही हो नीती साफ हो नियत नेख हो तो विकास होकर की ही रहता है यह हमने करके दिखाए आज दुनिया भर में भारत के पास्पोर्ट की ताकत बढ़ गई है बढ़ी अगी नहीं बढ़ी है आप इभी वेशन पर जैसे भी हिंदुस्तान का पास्पोर्ट निकालते है तो उपर देखता है यह नहीं देखता है आप को ऐसे बराबर देखता है अच्छा इंदुस्तान चाहिए दुनिया की सक्ति साली अर्थे परवस्ताओं का भारत अज हिस्सा बढ़ा है भारत सोलार एनर्जी को मानव कल्याण के हित में जादा से जादा इस्तिमार करने के लिए इंट्रंडेस्ट और सोलार एलाइन्स की अगवाई करने वाले देशों में से एक है हमारी सरकार भारत को 21 सदी की आवश्यक्ताओं आश्राओं अपेक्षाओं के अनुरूप तैयार करने का काम कर रही है आज भारत न्यू इंडिया के संकल्प के सांस तेज गती से आगे बढ़ रहा है हमें न्यू इंडिया बनाना है 2022 तक जब भारत के आजाजी के 75 वर्स होंगे न्यू इंडिया का सपना साकार करने के लिए हमें चल पड़ना है